दोस्तों, बिहार बोर्ड द्वारा एक प्रतियोगिता चलाया जा रहा है, जिस प्रतियोगिता का नाम है बिहार बोर्ड क्रॉसवर्ड प्रतियोगिता। इस प्रतियोगिता में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसके लिए रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आज से ही शुरू हुआ है। हम आपको कंप्लीट प्रोसेस समझाएंगे कि इस प्रतियोगिता में अगर आप भाग लेंगे तो आप किस क्लास में हैं तो इसमें भाग ले सकते हैं, भाग लेंगे तो क्या आपको बेनिफिट मिलेगा, साथ ही कैसे इस पे रजिस्ट्रेशन करेंगे, कैसे आपको आईडी पासवर्ड लेना है और कैसे इस प्रतियोगिता में ऑनलाइन ही आपको भाग लेना है। क्योंकि ये जो प्रतियोगिता है पहले आपको जो है आपके स्कूल लेवल पे होगा, फिर आपको प्रखंड स्तरीय होगा, फिर आपको जिला स्तरीय होगा, तब जाकर आपको राज्य स्तरीय होगा। इसमें काफ़ी अच्छा इनाम भी रखा गया है। जैसे अगर मान लीजिए आप स्कूल लेवल पे अच्छा करते हैं तो क्या इनाम मिलेगा वो भी आपको देखने को मिलेगा, साथ ही जिला स्तर पे क्या मिलेगा और साथ ही राज्य स्तर पे क्या मिलेगा, ये कंप्लीट हम आपको समझाएंगे। क्योंकि इसमें पुरस्कार आपको नगद कैश के रूप में, साथ ही लैपटॉप भी आपको दिए जाएंगे। कैसे रजिस्ट्रेशन करना है इसके लिए वीडियो को अंत तक देखिए। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो एक लाइक करिए, साथ ही चैनल को जरूर Subscribe करिए ताकि जो भी अपडेट होता है सबसे पहले आपको इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड किया जाता है। चलते हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर और सारी प्रोसेस को आपको एक मोबाइल फ़ोन से बताएंगे, क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट के पास मोबाइल होता है। मोबाइल से कैसे इसके लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे और कैसे इस प्रतियोगिता में आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में, जिसकी पूरी जानकारी आपको डिटेल में समझाते हैं।
प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल में जो भी ब्राउज़र है उसे ओपन करें, गूगल में सर्च करें Online Update STM आपको लिखकर सर्च करना है। जैसे ही आप Online Update STM लिखकर सर्च करेंगे, आपके सामने online update S T M dot in का Website मिलेगा। आपको इसको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे और लेटेस्ट अपडेट वाले सेक्शन में देखेंगे एक ऑप्शन आपको मिलेगा बिहार ओलंपियाड Online Apply 2022। आप सिंपली क्या करें, इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक आर्टिकल खुलेगा जिसमें सारी जानकारी को बताई गई है। इसके लिए रजिस्ट्रेशन की जो प्रोसेस है आज से स्टार्ट हुआ है और पंद्रह जुलाई इसका अंतिम डेट है। इसके बारे में पूरी जानकारी इसमें डिटेल में समझाई गई कि पुरस्कार कैसे मिलेगा, कितना राशि तय की गई है और इसका जो नोटिफिकेशन है यहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें भाग लेने के लिए वही कैंडिडेट एलिजिबल होंगे जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे। अब रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसके लिए दो प्रोसेस है। पहला, या तो आप इनके Website के थ्रू कर सकते हैं, इनका ये Website है, आप यहाँ से क्लिक करके डायरेक्ट Website के थ्रू भी जा सकते हैं, जिसके लिए रजिस्ट्रेशन यहाँ से भी स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलता है। लेकिन हम आपको बताएंगे कि मोबाइल से कैसे मोबाइल ऐप के जरिए करेंगे, जिसके लिए एक आपको लिंक यहाँ पे प्रोवाइड कर दी गई है मोबाइल ऐप। आप सिंपली क्या करें, यहाँ पे क्लिक करें, आपको रिडायरेक्ट करेगा इनके मोबाइल ऐप पे। जो ऐप आपको इंस्टॉल करना होगा इस प्रकार इसको पहले इंस्टॉल कर लेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे, आपका ऐप डाउनलोड हो जाएगा।
डाउनलोड होने के बाद इसको ओपन कर लेना है आपको। ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इसका डैशबोर्ड देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखेंगे काफ़ी सारे आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है, लेकिन आप जब यहाँ पे देखेंगे एक ऑप्शन आपको मिलता है, नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है न्यू यूजर रजिस्टर का। आप क्या करें, सिंपली इस पर क्लिक करें। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का एक पेज खुलेगा, जहाँ पे कुछ बेसिक जानकारी स्टूडेंट का भरना है। जैसे मान लीजिए स्टूडेंट का जो भी नाम होगा यहाँ पे फुल नेम डालना है, जो कि उनके सर्टिफिकेट के अनुसार होगा। इस प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए नौवीं कक्षा से बारहवीं कक्षा में अगर बच्चे पढ़ रहे हैं तो इसके लिए भाग ले सकते हैं। काफ़ी सारे पुरस्कार है इसके लिए, नगद पैसा भी है, लैपटॉप भी आपको दिए जाएंगे। जिस लेवल में आप इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, जहाँ तक आप पहुँचते हैं, उस अकॉर्डिंग आपको पुरस्कार यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे नाम लिखिए, पिताजी का नाम यहाँ पे डालना है, माताजी का नाम डालना है। डेट ऑफ बर्थ के लिए यहाँ पे आपको कैलेंडर मिल जाता है। सबसे पहले यहाँ से क्या करें, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ का ईयर होगा सेलेक्ट कर लीजिए, और यहाँ से क्या करें, जो भी मंथ होगा इस अकॉर्डिंग अपने अनुसार इसको बढ़ा घटा कर जो मंथ है डाले और ओके वाले पे क्लिक करें तो आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आ जाएगा। आपका जो भी एड्रेस हो गई होगा, जो कि परमानेंट एड्रेस है, उसको डालना है। साथ ही आप जिस भी महाविद्यालय से पढ़ाई कर रहे हैं उस महाविद्यालय का जो भी जिला होगा, जिस जिला में वो स्कूल होगा वो सेलेक्ट करें। फिर यहाँ से उनका जो भी प्रखंड होगा सेलेक्ट करें। और यहाँ पे देखिए आपसे बोला जाता है कि क्लास का चयन करें। क्लास अगर मान लीजिए आप नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं में पढ़ाई कर रहे हैं तभी आप इसमें भाग ले सकते हैं। उसके अलावा अगर आप अलग पढ़ाई करते हैं तो इसमें भाग नहीं ले सकते हैं। यहाँ पे जब आप नीचे आएंगे तो स्कूल का जो भी नाम होगा यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना, जो भी स्कूल से आप पढ़ाई कर रहे होंगे। फिर आप नीचे देखेंगे एक ऑप्शन मिलेगा कॉन्टैक्ट डिटेल, यहाँ पे आपको एक मोबाइल नंबर डालना है। नंबर वो डालेंगे जो आपका होगा वो नंबर डालना है। उसके बाद नीचे में एक ऑप्शन आपको मिल जाता है सबमिट का, आप सिंपली सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे। इस प्रकार आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होता है। और यहाँ पे एक पासवर्ड आपसे मांगा जाएगा। पासवर्ड जो है आपने जो नंबर दिया होगा उस नंबर पे भेज दिया गया होगा। सिंपली क्या करें, वो पासवर्ड को डालें। फिर नीचे में एक ऑप्शन मिलता है वेरीफाई पासवर्ड, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस प्रकार का डैशबोर्ड आएगा जहाँ पे सारा डिटेल आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले देखेंगे आपको डैशबोर्ड मिलेगा, उसके बाद इंफॉर्मेशन अबाउट क्रॉसवर्ड देखने को मिलेगा, उसके बारे में आप सारी जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं, ये क्या है, कैसे काम होगा। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे देखेंगे आपको प्रतिदिन ऑनलाइन ही क्यूज जो होगा किया जाएगा, जिसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं और उसका जवाब दे सकते हैं। जैसे यहाँ पे है टुडे क्रॉसवर्ड चैलेंज है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसका जो भी आपको सही आंसर लगे उसका आंसर देना है और नीचे में सबमिट का ऑप्शन मिलता है, उस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार आपका ये क्वेश्चन जो है जो भी सही होगा, जितना जल्दी आप स्कोर करेंगे, जिसकी आपका जो स्कोर होगा ये आपको यहीं पे देखने को मिलेगा योर स्कोर पे। उसके बाद जो भी आपने क्वेश्चन अटेंड किया उसका कौन सा सही आंसर है वो आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा भी जो भी अपडेट है वो पाना चाहते हैं तो यहाँ पे नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में आपको देखने को मिलेगा क्या कि आपका क्या कुछ स्कोर है। अधिक जानकारी के लिए जो Website का हमने लिंक दिया है, आप क्या करें उस Website पे आए। बाद में लॉगिन करने के लिए इसी Website पे आपको आना होगा, जो मोबाइल ऐप है उस पर, और यहाँ पे आपको लॉगिन करने का ऑप्शन मिलता है, वो रजिस्ट्रेशन नंबर और जो पासवर्ड आपको मिला है वो पासवर्ड डालकर यहाँ से साइन इन करके आप आगे की जो क्यूज है प्रतिदिन आपको करना होगा, उसको पार्टिसिपेट करना होगा, वो प्रतिदिन कर सकते हैं। अब आइए नोटिफिकेशन आपको दिखाते हैं क्या कुछ कैसे होगा, वो सारी जानकारी आपको डिटेल में समझा देते हैं। इनका नोटिफिकेशन जब आप डाउनलोड करेंगे, जहाँ पे स्पष्ट क्लियर किया गया है कि इनका जो प्रतियोगिता है इसमें भाग लेने के लिए सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। उसके बाद इसका जो ऐप है उस ऐप में जो आईडी मिला है उसको लॉगिन कर कर प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए आपको प्रतिदिन कुछ पहेलियाँ दी जाएगी। पहेलियाँ जो है प्रतिदिन आपको अगले दिन एक बजे तक ये उपलब्ध रहेगा। आपको लॉगिन कर कर उसका हल जितना कम समय में हो आपको देना है। सही सही जो भी अभ्यर्थी अगर अंक देंगे उसमें जिनका भी अधिकतम अंक होगा उनको सिलेक्शन किया जाएगा। उसके बाद इसका इम्पोर्टेंट डेट बताया गया कि आप रजिस्ट्रेशन कब से कब तक कर सकते हैं, जैसे आठ से पंद्रह जुलाई तक कर सकते हैं। उसके बाद आपका क्षेत्र स्तरीय जो है ऑनलाइन अभ्यास होगा जो कि आठ अठारह जुलाई से उन्नीस जुलाई तक है, जिसका यहाँ पे डेट बताया गया। उसके बाद आपका जो प्रतियोगिता है जो कि ऑनलाइन ही होगी, जो कि साप्ताहिक होगी, जिसका भी डेट निर्धारित की गई कि इस दिन है। फिर जिला लेवल पे ऑनलाइन ही लिया जाएगा, यानी लगभग बहुत सारे प्रतियोगिता ऑनलाइन है, लेकिन राज्य स्तरीय जब आप पहुंचेंगे तब आप जाकर आपका ऑनलाइन प्रतियोगिता ली जाएगी, जो कि तीन सितंबर 2022 को है। तो इसमें इस प्रकार पार्टिसिपेट करेंगे, इसके लिए क्या कुछ इनाम है वो आपको देखने को मिलेगा। इस पे हमने एक डिटेल में video बनाया था, वो video अगर आपने नहीं देखा तो जाकर देख लीजिए। इसके लिए आप नीचे चैनल के लोगो पे क्लिक करेंगे और video वाले सेक्शन में जब आप आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे हाल में ही हमने एक video बनाया था इसके लेकर कि बिहार प्रतियोगी परीक्षा जो है कैसे इसमें आपको सिलेक्शन होगा, कैसे इसका लाभ मिलेगा। इस video को आप देखिएगा, सारी जानकारी आपको समझ में आ जाएगी। फिर भी कोई डाउट है, कंफ्यूजन है रजिस्ट्रेशन करने में, इसमें भाग लेने में, तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। Video कैसा लगा कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।